सो हेलो गाइस, तो ये हमारी रिवीजन वाली क्लास है। जनवरी 2024 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का हम लोग रिवीजन कर रहे हैं। जनवरी से स्टार्ट किया और ये मान के चलना ये वाला जो वीडियो होगा ये जनवरी का आखिरी वीडियो होगा और जनवरी के जितने भी हमारे वीडियोस बने उसका एक प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है, तो वहाँ जा कर के आप देख सकते हैं। इसके बाद हम फरवरी मंथ पे जाएंगे। तो चलिए फिर इस वीडियो के साथ हम ख़त्म करते हैं जनवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs का रिवीजन। तो इस प्रश्न में आपसे क्या पूछ रहे हैं, तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं कि भारत का पहला रिसर्च आईआईटी सैटेलाइट कैंपस ये कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा इसका उज्जैन में। और किसकी सहायता से? आईआईटी इंदौर की सहायता से। और इसका नाम होगा deep technology research and discovery campus. तो याद रखना ये उज्जैन में भारत का पहला रिसर्च आईआईटी सैटेलाइट कैंपस होगा। अच्छा, उज्जैन से दो पॉइंट और याद रखना कि अभी देश का पहला यूनिटी मॉल कहाँ पे बनेगा? उज्जैन में ही। और अभी उज्जैन में ही देश की पहली स्वच्छ और स्वस्थ यानी कि हेल्दी और हाइजेनिक फूड स्ट्रीट जिसका नाम प्रसादम है उसका उद्घाटन भी किया था हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर है मनसुख मांडविया जी ने। फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी किस राज्य में सांभर महोत्सव मनाया गया? तो आंसर होगा राजस्थान में। भाई ऐसे याद रखो ना, सांभर झील कहाँ पर है, और सांभर झील आपको याद भी होना चाहिए। क्यों याद होना चाहिए भैया? क्योंकि ये भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय खारे पानी की झील है। इनलैंड सॉल्ट वाटर लेक है सबसे बड़ी ये भारत की। तो सांभर लेक इसका नाम है, ये आपको राजस्थान में मिलेगी। वैसे भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लगून झील कौन सी है? तो वो चिल्का लेक है जो आपको मिलेगी उड़ीसा में। देखो राजस्थान में कुछ और प्रमुख झीलें मैं आपको बताऊं, लेक्स, जैसे कि पुष्कर लेक हो गया, राजसमंद झील हो गई, पिछोला झील हो गई, फतेह सागर लेक हो गया। तो ये राजस्थान के कुछ फेमस लेक्स हैं, इनको ध्यान में रखना। और जो मैंने अभी चिल्का लेक आपको बोला था ना जो उड़ीसा में है, ये भारत की पहली रामसर साइट भी बनी थी, तो ये भी ध्यान में रखना। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि ब्रिटेन में किस भारतीय वैज्ञानिकों को या वैज्ञानिक को ब्लावत्निक पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा professor Rahul R Nair, professor Mehul Malik और डॉक्टर तन्मय भरत को। आपको बता दूं ब्रिटेन में युवा वैज्ञानिकों को दिया जाने वाला ये प्रतिष्ठित ब्लावत्निक पुरस्कार है जो अभी 2024 के लिए 9 वैज्ञानिकों को दिया गया वैसे तो, जिसमें से 3 भारतवंशी हैं, तो उन्हीं के नाम मैंने आपको बताए जो 3 भारतवंशी हैं, 3 भारतीय मूल के हैं, तो इनके नाम ध्यान में रखना रखना। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार कौन बनी है? तो आंसर होगा प्रीति रजक। तो एक्चुअली में भारतीय सेना में इस पद को हासिल करने वाली ये पहली महिला बनी है। आ, कौन सा पद? सूबेदार का पद। पहली महिला सूबेदार बनी है ये प्रीति रजक। अच्छा, ये दिव्य कीर्ति सिंह भी नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी अर्जुन अवार्ड पाने वाली ये पहली भारतीय महिला घुड़सवार बनी थी।
आपसे पूछ रहे अभी हाल ही में ओम की आकृति वाला शिव मंदिर व आश्रम ये कहाँ पे बनकर तैयार हुआ? तो आंसर होगा राजस्थान में। तो राजस्थान के पाली में ओम की आकृति वाला ये शिव मंदिर व आश्रम है जो बनकर तैयार हो रहा है। वैसे इसका निर्माण तो 1990 में ही शुरू हो गया था और ये ओम की आकृति में है और इस तरह का ये दुनिया का पहला शिव मंदिर है। अब अगर डेली आप हमारे Current Affairs का लेक्चर पढ़ते होंगे तो आप देख सकते हो ये वाला प्रश्न मैंने आपको जनवरी में ही करा दिया था। और अभी यूट्यूब पे जितने भी Current Affairs के चैनल्स हैं, बड़े चैनल्स, छोटे चैनल्स, ये क्वेश्चन अभी कराया उन्होंने, शायद मेरे ख्याल से अप्रैल के स्टार्टिंग में या मार्च के एंड में मैंने देखा। और ये बात मुझे इसलिए पता है क्योंकि आप ही में से कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे बताया कि सर ये वाला प्रश्न तो हम जनवरी में पढ़ चुके हैं और बाकी जगह ये अब पढ़ाया जा रहा है। मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, लेकिन सब बड़े-बड़े चैनल्स तक ने अभी इसको कवर किया। तो इस चीज़ से आप निश्चिंत रह सकते हैं कि बिल्कुल सही जगह आप जुड़े हुए हैं। बस एक ही चीज़ आपको करनी है, रेगुलर बने रहना है, रेगुलर रहना है। रेगुलर नहीं रहोगे तो फिर आप कहाँ पढ़ रहे हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, या यूँ कहूँ कि पढ़ने ना पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो रेगुलर रहना है, कंसिस्टेंट रहना है। चलो फिर अगला प्रश्न देखते हैं कि अभी किस भारतीय टेनिस प्लेयर ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 का खिताब जीत करके इतिहास रचा। पढ़ चुके हैं हम, ये सब आपको रटा होना चाहिए। इनका नाम है रोहन बोपन्ना। तो इन्होंने अभी जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ इसमें मेंस डबल का टाइटल जीता। एक तो रोहन बोपन्ना हो गए, ये तो भारतीय टेनिस प्लेयर है और इनके जोड़ीदार का नाम भी याद रखना, उनका नाम क्या है, मैथ्यू एबडेन है। वो कहाँ से हैं? वो ऑस्ट्रेलिया से हैं। तो इन दोनों की जोड़ी है और इन्होंने अभी ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में मेंस डबल का टाइटल जीता। और यहाँ पे आप ये भी कह सकते हो कि इनकी जो उम्र है अभी ये 44 ईयर है और इस उम्र में ग्रैंड स्लैम का खिताब जीतने वाले ये सबसे उम्र दराज खिलाड़ी भी बन गए हैं। तो ये नाम याद में रखना। फिर इसी का एक हमने अगला प्रश्न लिया कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता। इस प्रश्न में अपन वुमेन सिंगल और मेन सिंगल दोनों कवर करेंगे। तो आर्यना सबालेंका इसका उत्तर होगा। आर्यना सबालेंका ये किस देश की प्लेयर है? तो बेलारूस की टेनिस प्लेयर है। इन्होंने किसे हराया? तो चाइना की प्लेयर है झेंग किनवेन, उनको हराया है। और वहीं अगर मेन सिंगल में बात करें तो जेनिक सिनर विजेता रहे, ये इटली के हैं और ये इनका पहला ग्रैंड स्लैम खिताब है, तो नाम इंपॉर्टेंट हो गया। और ये खिताब जीतने वाले ये इटली के पहले खिलाड़ी भी हैं, तो इसलिए भी नाम इंपॉर्टेंट हो गया। यहाँ पे इन्होंने फाइनल में हराया था रशिया के डैनियल मेदवेदेव को। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन में तीन खिताब आपको याद रखने हैं, क्योंकि देखो वुमेन सिंगल मेन सिंगल तो हमेशा हम याद रखते हैं, इस बार आपको मेंस डबल भी याद रखना है क्योंकि उसमें भारतीय आ गए हैं। तो women single Aryna Sabalenka Belarus की है, men single Jannik Sinner Italy के हैं और मेंस डबल हमने देख लिया रोहन बोपन्ना जो कि भारतीय हैं और उनके जोड़ीदार का नाम है मैथ्यू एबडेन जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगले प्रश्न में पूछ रहे अभी विश्व कुष्ठ रोग दिवस कब मनाया, लेप्रोसी डे। ये फिक्स नहीं होता है, देखो ये ऐसे हम कहते हैं कि हर साल जनवरी महीने के आखिरी रविवार को ये मनाया जाता है। तो इस बार हमने इसे 28 जनवरी को मनाया है। और मैं आपको बता दूं, ये जो कुष्ठ रोग है इसे हैंसन रोग के नाम से भी जानते हैं। और ये किसके कारण होता है? तो माइकोबैक्टीरियम लेप्री के कारण होता है, जिसको खोजा था नॉर्वे के चिकित्सक हैंसन ने, इसीलिए तो इसे हम हैंसन रोग कहते हैं। अब ध्यान से सुनना, ये तो विश्व कुष्ठ रोग दिवस हो गया। एक भारत में भी हम कुष्ठ विरोधी दिवस मनाते हैं, वो 30 जनवरी को होता है, तो कंफ्यूज मत होना। वो हम महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि के उपलक्ष्य में मनाते हैं भारत में कुष्ठ विरोधी दिवस। अच्छा, एक प्रश्न और याद रखो कि भारत का लक्ष्य क्या है कुष्ठ रोग से मुक्त होने का, 2027 का है। ये लक्ष्य पूछा सकता है, तो मैंने आपको बता दिया, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं अभी। तो अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अभी जनवरी में ही भारत और किस देश के बीच में सदा तनसीक नाम का एक संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ था। तो ये पहली बार आपने नाम सुना होगा क्योंकि पहली बार ही हमने ये एक्सरसाइज किया, पहला ही एडिशन था जो ये सदा तनसीक एक्सरसाइज है, भारत और सऊदी अरब के बीच में हुआ। ये कहाँ पे हुआ ये भी याद रखो, राजस्थान में हुआ। और पिछले साल आपको याद हो तो सऊदी अरब के साथ में हमने अल मोहद अल हिंदी नाम का एक्सरसाइज किया था। सऊदी अरब की कैपिटल रियाद होती है, सऊदी रियाल यहाँ की करेंसी है। अभी आपने पढ़ा होगा इसने अपने देश में पहला अल्कोहल स्टोर खोला था, है ना। अभी ब्रिक्स में जो 5 सदस्य शामिल हुए उसमें ये भी एक है सऊदी अरब। वैसे 5 कौन कौन से हैं कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ, आपकी प्रैक्टिस होगी। मैं तो आपको हर बार बताता ही हूँ। 5 कौन से शामिल हुए हैं और एक कौन सा नहीं शामिल हुआ वो भी बताना है, क्योंकि वो प्रश्न तो अभी एग्जाम में पूछा गया था। मुझे पता है आप सबको पता है उत्तर, लेकिन लिखो, लिखने से चीज़ें और अच्छी तरह से याद रहती है लंबे समय तक। तक चलो फिर अगला प्रश्न देखते हैं हम। फिर इस प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी एप्पल के बाद 3 ट्रिलियन डॉलर बाजार मूल्य हासिल करने वाली दूसरी कंपनी कौन सी बन गई है? तो आंसर होगा माइक्रोसॉफ्ट। तो ये भी अच्छा प्रश्न है। और ट्रिलियन मतलब कितना होता है? देखो मिलियन का मतलब आपको पता है ना, 10 की पावर 6, यानी कि 1 मिलियन मतलब होता है 10 लाख। बिलियन मतलब 10 की पावर 9 यानी कि 1 अरब, और ट्रिलियन मतलब 10 की पावर 12 यानी कि 1000 अरब। तो एप्पल के बाद 3 ट्रिलियन डॉलर बाजार मूल्य यानी कि मार्केट वैल्यू हासिल करने वाली दूसरी कंपनी बन गई है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट इसके सीईओ कौन है? सत्या नडेला है। आपको याद होगा अभी ओपन एआई ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ मिलकर चैट जीपीटी लॉन्च किया था। और एक और प्रश्न का उत्तर दो कि ओपन एआई के साथ मिलकर के ही माइक्रोसॉफ्ट एक artificial intelligence super computer develop कर रहा है, उसका नाम क्या है? अभी ये तो बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज़ है, इसका उत्तर आपको याद होना चाहिए। बताओ क्या उत्तर है इसका?
फिर अगले प्रश्न में देखते हैं क्या है कि अभी देश में पहली बार सड़क दुर्घटनाएं कम करने के लिए सड़क सुरक्षा बल का गठन किसने किया, तो आंसर होगा पंजाब ने। तो इसे हम कहेंगे रोड सेफ्टी फोर्स यानी कि सड़क सुरक्षा बल। और पंजाब सरकार ने देश में पहली बार सड़क दुर्घटनाओं को कम करने के लिए इसका गठन किया है। इसका मतलब क्या होगा या इसका फायदा क्या होगा? अगर पंजाब में कोई भी सड़क दुर्घटना होती है तो आपको 112 नंबर पे डायल करना होगा। 10 मिनट के अंदर अंदर ये जो रोड सेफ्टी फोर्स बनाई जा रही है आपके पास पहुंच जाएगी और दुर्गा और दुर्घटना स्थल पे जो भी व्यक्ति घायल हुआ, जो भी एक्सीडेंट हुआ, उसको हॉस्पिटल ले जाएगी, समय पे इलाज उपलब्ध कराएगी ताकि उसकी जान बचाई जा सके। आपको याद होगा अभी पंजाब ये सभी दुर्घटना संभावित स्थलों पे मानचित्रण यानी कि मैपिंग करने वाला पहला राज्य भी बना था, पढ़ा था हम लोगों ने, तो वो भी ध्यान रखना। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी दुर्लभ गोल्डन टाइगर ये कहाँ पे देखा गया? काजीरंगा नेशनल पार्क में देखा गया। मतलब ये बहुत समय के बाद दिखा है, गोल्डन कलर का ये टाइगर है। कहाँ पर है ये? काजीरंगा नेशनल पार्क असम में है। और असम का ये काजीरंगा नेशनल पार्क किसके लिए फेमस है? एक सिंग वाले गेंडों के लिए फेमस है। अच्छा, आपको याद होगा अभी काला टाइगर भी देखा गया था कहाँ पे? उड़ीसा के सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में, और यहीं पे दुनिया के पहले ब्लैक टाइगर सफारी की भी शुरुआत की गई थी। मैं अगर पूछूं कि भारत का पहला डार्क स्काई पार्क कहाँ पे बनेगा, तो ये पेंच टाइगर रिजर्व में बनेगा और ये दो राज्यों के अंदर आता है, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में। वैसे भी भारत का नवीनतम नेशनल पार्क कौन सा बना था? देहिंग पटकई नेशनल पार्क बना था, जो कि असम में है और असम का ये सातवें नंबर का नेशनल पार्क है। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं F I H hockey five S महिला विश्व कप का पहला संस्करण हुआ, अभी इसको किसने जीता? तो आंसर होगा नीदरलैंड ने। तो याद रखना एफ I H यानी कि international hockey federation hockey five S world cup पहली बार इसका ये आयोजन हुआ, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। पूछेंगे कहाँ पे हुआ, तो ओमान के कैपिटल मस्कट में हुआ, इसको जीता है नीदरलैंड ने। किसको हराया? भारत को हराया है। अच्छा, इसी तरह से अभी F I H hockey five S पुरुष विश्व कप का आयोजन भी हुआ, वो मैं आपको बताऊंगा आगे, लेकिन आप बता सकते हो कि उसको किसने जीता, वो भी पहली बार हुआ, पहला संस्करण था। वैसे इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन से याद रखना, इसका मुख्यालय आपको मिलेगा लोजेन स्विट्जरलैंड में। फिर पूछ रहे डेटा गोपनीयता दिवस ये कब मनाया गया, तो आंसर होगा 28 जनवरी को। थीम थी take control of your data, अपने डेटा पर नियंत्रण रखें। फिर पूछ रहे हैं अभी किसने सिक्सटी नाइन्थ नंबर के फिल्म फेयर फेस्टिवल अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता या चुना गया, तो आंसर होगा ट्वेल्थ फेल को। तो ये जो फिल्म फेयर अवार्ड्स 2024 का आयोजन हुआ, ये सिक्सटी नाइन्थ नंबर का एडिशन था आयोजन हुआ गुजरात के गांधीनगर में। इसमें बेस्ट फिल्म रही है ट्वेल्थ फेल। बेस्ट एक्टर थे रणबीर कपूर एनिमल मूवी के लिए और बेस्ट एक्ट्रेस थी आलिया भट्ट रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए। बेस्ट डायरेक्टर विधु विनोद चोपड़ा थे ट्वेल्थ फेल मूवी के लिए। तो ये चार पांच चीजें याद रखना। हम यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं ये जरूर याद रखना, फिल्म फेयर अवार्ड्स 2024 की बात कर रहे हैं। कौन सा एडिशन? सिक्सटी नाइन्थ नंबर का। अगला प्रश्न देखते हैं। इसमें आपसे पूछ रहे हैं कि ग्लोबल बैंक के पहले भारतीय सीईओ कौन थे जिनका भी निधन हो गया? तो आंसर होगा राणा तलवार। ये ग्लोबल बैंक के प्रमुख बनने वाले पहले भारतीय व एशियाई थे राणा तलवार, जिनका भी निधन हो गया है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। वे 1997 से लेकर सन 2002 तक स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के ग्रुप सीईओ रहे थे। और फातिमा बीवी तो आप जानते ही हो, सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जस्टिस रही थी, ये केरल से थी, निधन हो गया इनका। और ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भारत की पहली मुखी गर्भ निरोधक गोली यानी कि ओरल वैक्सीन आप कह सकते हो, जिसे मुंह से लिया जाता है, नाम का सहेली था। इसकी खोज करने वाले डॉक्टर का निधन हो गया, नाम क्या है? डॉक्टर नित्यानंद। तो सहेली ये दुनिया की पहली और एकमात्र गैर स्टेरॉइडल गैर हार्मोनल सप्ताह में एक बार ली जाने वाली गर्भ निरोधक गोली थी। गोली थी मतलब गोली है। और इसे 1986 में तत्कालीन जो प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, उन्होंने लॉन्च किया था। इसको बनाया था डॉक्टर नित्यानंद ने और हालांकि अभी इनका निधन हो गया है, तो नाम इनका इंपॉर्टेंट रहेगा, नाम याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी ट्राई यानी कि telecom regulatory authority of India के अध्यक्ष कौन बने, तो आंसर होगा अनिल कुमार लाहोटी। बाकी आप जानते हो नीना सिंह ये भी सीआईएसएफ की पहली महिला डायरेक्टर जनरल बनी थी और अरविंद पनगड़िया सोलहवें वित्त आयोग के नए अध्यक्ष बने और अनीश शाह फिक्की के नए अध्यक्ष बने थे। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी किस क्रिकेटर ने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे तेज ट्रिपल सेंचुरी लगा करके विश्व रिकॉर्ड बनाया, तो आंसर होगा तन्मय अग्रवाल ने। इन्होंने 147 गेंदों में 300 रन बना करके इतिहास रचा। तन्मय अग्रवाल ये हैदराबाद के हैं और अभी रणजी में इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया था। फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी हाल ही में समुद्री शैवाल खेती को बढ़ावा देने के लिए पहला राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पे हुआ था, तो आंसर होगा गुजरात में। गुजरात के कच्छ में हुआ था ये। वैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना ये कब शुरू हुई थी, तो 10 सितंबर 2020 को, जिसका उद्देश्य क्या है? ब्लू रिवॉल्यूशन यानी कि फिशरीज सेक्टर को बढ़ावा देना। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी इसरो ने किस लॉन्च व्हीकल से इनसेट थ्री डी एस उपग्रह सैटेलाइट को लॉन्च किया, लॉन्च कर दिया है। तो पहले तो ये याद रखना, ये जो इनसेट थ्री डी एस है ये एक मौसम संबंधित सैटेलाइट है, मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट है और इसरो ने अभी इसको लॉन्च कर दिया। किस लॉन्च व्हीकल से लॉन्च किया यही पूछ रहे हैं, G S L V F fourteen. देखो इनसेट का मतलब हो गया इंडियन नेशनल सैटेलाइट और इसे कहाँ से लॉन्च किया तो श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से।
फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी पिचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस मंत्रालय की झांकी को प्रथम पुरस्कार मिला। तो दो तीन फैक्ट मैं आपको बताऊंगा, पॉइंट टू पॉइंट वही आपको ध्यान में रखने। तो इसका तो उत्तर संस्कृति मंत्रालय हो जाएगा। यहाँ पे मंत्रालयों की कैटेगरी में बात कर रहे हैं तो संस्कृति मंत्रालय की झांकी विजेता रही थी। इसके अलावा मैंने आपको दो कैटेगरी और बताई थी, पीपल्स चॉइस कैटेगरी और जजेस चॉइस कैटेगरी। तो पीपल्स चॉइस कैटेगरी में गुजरात की झांकी टॉप पे रही थी, वहीं जजेस चॉइस कैटेगरी में उड़ीसा की झांकी टॉप पे रही थी। तो ये आप ध्यान में रखना। इस बार के हमारे गणतंत्र दिवस रिपब्लिक डे पे आप जानते हो चीफ गेस्ट कौन थे? फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन थे। और फिर ये भी अच्छा प्रश्न है कि अभी करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2023 में टॉप पे कौन रहा? तो ये डेनमार्क रहा है। बात कर रहे हैं करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2023 की, भ्रष्टाचार बौद्धिक सूचकांक 2023 की। और कौन जारी करता है? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल इसको जारी करता है। इसमें बताया गया कि दुनिया का सबसे भ्रष्ट देश कौन सा है, तो टॉप पर डेनमार्क है। इसमें टॉप पे होने का मतलब है यहाँ पे सबसे कम भ्रष्टाचार है, करप्शन सबसे कम है। सबसे आखिरी यानी कि 180वें स्थान पे सोमालिया है, मतलब सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार यहाँ पर है। भारत की बात करेंगे तो भारत यहाँ पे 93 नंबर पर है। तो भारत 93, टॉप पे डेनमार्क। कौन सा इंडेक्स है? करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है। किसने जारी किया? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जारी किया। ये पॉइंट याद रखो। तो बस लीजिए, इसी प्रश्न के साथ हमारा जो 2024 का जनवरी वाला मंथ है वो ओवर हो चुका है। पूरा जनवरी का हमने बढ़िया तरीके से रिवीजन कर लिया और मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, जब भी आपको देखने का मन हो आराम से रिवीजन करो। डेली के 10-5 मिनट 10-5 मिनट निकालो और आपका काम हो जाएगा। अलग से आपको पन्ने पलटने की ज़रूरत नहीं है। अगर नोट्स बनाते हो तो पन्ने भी पलटो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो भी करना है करो। वीडियो देखो देखो, अपने नोट से पढ़ना है पढ़ो, बस ऐसा नहीं होना चाहिए ना तो वीडियो देख रहे हैं ना पढ़ रहे हैं। और सेशन पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, दोस्तों के साथ में एक बार शेयर ज़रूर करना। अब हम फरवरी को स्टार्ट करेंगे, मिलते हैं फरवरी वाले वीडियो में। Thank you.